Hello dear friends, how to speak Arabic in Saudi Arabia. कहीं से भी आप बिलोंग करते हैं, आप इस वीडियो को देखकर बहुत सारे सेंटेंस आसान तरीके से बोल सकते हैं। चलिए हम जानेंगे आज, उठो कपड़ा पहनो जाओ मदरसा। आदमी बोलता है उठो याल्ला, उठो कपड़ा पहनो जाओ मदरसा। अरबी भाषा में इसको कैसे बोलेंगे? तो चलिए इसको पहले छोटा छोटा सेंटेंस हम बना लेते हैं। जैसे कि उठो, उठो को अरबी भाषा में बोलते हैं गुम, तो उसको बोलेंगे अरबी भाषा में याल्ला गुम, याल्ला गुम, याल्ला गुम यानी कि उठो। चलिए हम नेक्स्ट लेते हैं, कपड़ा पहनो। इसको अरबी भाषा में बोलेंगे इल्बस मलाबेस, इल्बस मलाबेस। नेक्स्ट हम लेंगे जाओ मदरसा। इसको अरबी भाषा में आप बोलेंगे रोह मदरसा। क्या बोलेंगे? रोह मदरसा। अगर आपसे कोई ये बोल रहा है तो आप इसी तरीके से उसकी अरबी समझ भी सकते हैं। चलिए अब तीनों सेंटेंस को हम एक साथ बोलते हैं और एक साथ मिलाने की कोशिश करते हैं। या गोम इल्बस मलाबेस रो मदरसा। चलिए इसको हम थोड़ा फास्ट बोलेंगे। या गोम इल्बस मलाबेस रो मदरसा, यानी कि उठो कपड़ा पहनो और जाओ मदरसा। ठीक है, चलिए हम नेक्स्ट लेंगे। अब जैसे आपको बोलना हो वो लंबा है, ठीक है, बहुत लंबा है, उसके लिए क्या लगाते हैं इसको कमेंट बॉक्स में जाके ज़रूर लिखिएगा। पार्ट वन से आप वीडियो स्टार्ट कर सकते हैं। बहुत सारी more information free of cost आपको मिलेगी इंशाल्लाह। ठीक है, तो वो लंबा है, हुआ तवील। अरबी भाषा में क्या बोलेंगे? हुआ तवील। तवील मीन्स लंबा, हुआ मीन्स थर्ड पर्सन यानी कि वो। ठीक है, चलिए हम नेक्स्ट लेंगे। वो पतला है, ठीक है, तो इसको पतले को दो तरीके से आप बोल सकते हैं। हुआ दाइफ, क्या बोलेंगे? हुआ दाइफ। इसको दूसरे तरीके से बोलेंगे हुआ खफीफ। वैसे कुवैत वगैरह में खफीफ ज़्यादा चलता है, खफीफ बोलते हैं पतले को। ठीक है, हुआ खफीफ, हुआ दाइफ, अरबी भाषा में इस तरीके से आप बोल सकते हैं। चलिए अब इसी से रिलेटेड हम ले लेते हैं सेंटेंस में से आपको एकदम क्लियर हो जाए। जैसे कि वो मोटा है, हुआ समीन। अरबी भाषा में बोलेंगे हुआ समीन। आप जिस कंट्री में जॉब करते हैं, आपके यहाँ मोटे को अरबी भाषा में क्या बोलते हैं कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। इसमें बहुत सारे लोगों का फ़ायदा भी होगा और लोगों की नॉलेज भी बढ़ेगी और पता भी चलेगा आप जहाँ से बिलोंग करते हैं वहाँ पर क्या बोला जाता है। कोई भी डिफरेंस आप महसूस करते हैं Saudi, Kuwait, Dubai, Qatar, Oman, Bahrain में, तो आप ज़रूर कमेंट करिए और सजेशन ज़रूर दीजिए। चलिए हम नेक्स्ट लेते हैं।
वो नाटा है, वो नाटा है, हुआ कसीर, हुआ कसीर। अब देखो जैसे कि हमने सेंटेंस हिंदी में आपको बताया, वह वो नाटा है, ठीक है, तो यहाँ पर वो की यानी कि हुआ निकल गया और नाटे को कसीर बोलते हैं, लेकिन है की मीनिंग्स नहीं निकल रही है अरबी भाषा में। और है जहाँ पर यूज़ होता है वहाँ पर या तो हम फ़ी यूज़ करते हैं और या तो मे के साथ हम फ़ी यूज़ करते हैं। ये सब arabic ग्रामरली सिस्टम से देखा जाता है इसको और उसी तरीके से बोला जाता है। अगर इसकी वीडियोस देखनी है तो करीबन चार पांच वीडियो ग्रामर पर्पज़ से मैंने बनाई है। अगर इस पर व्यूज़ आते रहे ज़्यादा और लोगों के रिएक्शन आते रहे तो मैं इससे रिलेटेड और भी वीडियो बनाऊंगा। हुआ कसीर वो नाटा है, ठीक है, लेकिन है जो है वो हम हिंदी में बोल रहे हैं, लेकिन हुआ कसीर आपका मतलब अरबी भाषा में हो गया। और इसके अलावा कुछ डिफरेंस टाइप की आपके यहाँ बोली जाती है अरबी तो ज़रूर कमेंट करके बताइए। चलिए हम नेक्स्ट लेते हैं। चेक करो, चेक करो तो अरबी भाषा में वो बोलेगा और आप कैसे समझेंगे और फिर आप इसी सेंटेंस को दोबारा कैसे उसके साथ रिपीट करेंगे। तो कोई अगर ये बोल रहा है चेक करो, अरबी भाषा में आप बोल सकते हैं या समझ सकते हैं सवी जरब, यानी कि चेक करो को अरबी भाषा में सवी जरब। चलिए इसको तोड़ करके समझ लेते हैं। सवी मीन्स डू यानी करना, और चेक करने को जरब बोलते हैं अरबी भाषा में। सऊदी, कुवैत कहीं पर भी आप जरब बोल सकते हैं, ठीक है। जो भी अरब का यानी कि arabic जानने वाला आदमी वो समझ जाएगा। और आप भी धीरे धीरे इसी तरीके से आप क्वेश्चन आंसर उससे पुटअप कर सकते हैं। जैसे कि चेक करो, सवी जरब, दैट्स ऑल, ये चीज़ ख़त्म हो गया। दूसरा पहलू यहीं से शुरू हुआ। दूसरा पहलू है जैसे कि ओके मैं चेक करता हूँ, ठीक है। इसको अरबी भाषा में बोलना हो तो कैसे बोलेंगे? ओके को ओके ही रहने देंगे, ओके आना जरब, ये हो गया। मैं मतलब कि इसमें सभी नहीं लगा, अगर इसमें सभी लगाएंगे ओके आना सभी जरब, ओके आना सभी जरब, मैं चेक करता हूँ, ठीक है। अब इसको हम तीसरी तरीके से बोल लेते हैं, आना जरब हादा जैन, आना जरब हादा जैन। आना मीन्स मैं, जरब मीन्स चेक करना, हादा मीन्स यह और जैन मीन्स ओके। तो इसका हिंदी निकल के आया आना जरब मैंने चेक किया, हादा जैन यह ठीक है।
मैंने चेक किया, यह ठीक है। अना जरब हादा ज़ैन। अनस, अब यहाँ पे सवी भी लगा सकते हैं, अना सवी जरब, मैंने चेक किया, क्योंकि डू जो है वो करने से रिलेटेड लिया जा रहा है, तो यहाँ पे करना है तो किया है, तो किया भी तो करना ही से रिलेटेड है ना भाई। तो आपको यहाँ पर अना सवी जरब भी यूज़ कर सकते हैं, अना सवी जरब हुआ ज़ैन, अना सवी जरब हादा ज़ैन। अब हुआ मैंने बोल दिया, हुआ मीन्स वो ठीक है, ठीक है, हादा ज़ैन, अना सवी जरब हादा ज़ैन, मैंने चेक किया या ठीक है, अना जरब मैंने चेक किया, यानी कि आप अगर ना भी सवी लगाएंगे तभी आपका सेंटेंस वो जो मीनिंग्स हो रहा है ना उसको समझाने के लिए एकदम सही आप पुटअप दे रहे हैं एक तरीके से, ठीक है। तो इस तरीके से अरबी भाषा में आप क्वेश्चंस पे क्वेश्चंस रख करके और सिचुएशंस के बेस पे बोल सकते हैं। और बहुत सारी ग्रामर के हिसाब से सिस्टम छूट जाता है, क्योंकि ग्रामरली सिस्टम में आपको समझाना और एक लोकल अरबी भाषा समझाना एक डिफरेंस टाइप का काम है, ठीक है। तो लोकल जो बोली जाती है वो चीज़ जहाँ जा कर के आप गूगल पे भी चेक करोगे तो आपको वो चीज़ें क्लियरिटी नहीं दिखेगी, कुछ ना कुछ डिफरेंस दिखेगा। इसलिए लोकल लैंग्वेज अलग है और एक ग्रामरली और एक गूगल लैंग्वेज, एक प्योर arabic अलग है, ठीक है। और एक कुरान शरीफ की अरबी अलग है, सब में कुछ ना कुछ डिफरेंस ज़रूर है। जैसे कि हमारे हिंदुस्तान के या जहाँ से भी आप बिलोंग करते हैं, हर पाँच दस किलोमीटर पे कुछ ना कुछ लैंग्वेज की टोनिंग, लैंग्वेज के वर्ड्स एक दो आगे पीछे चेंज हो जाते हैं, ठीक है। उसी तरीके से अरब में भी ऐसा ही होता है। आप डेली बेस पर बोल सकते हैं और बहुत ही आसान शब्दों में कोई भी अरबी भाषा बोल रहा है उसको सही तरीके से आप समझ सकते हैं जब आप उसके बारे में इंफॉर्मेशन रखेंगे। और रखना है तो इसके लिए भाई सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक कर दीजिए और वीडियो कैसी लगी कमेंट करके बताइए। और नेक्स्ट वीडियो देखने के लिए भाई सब्सक्राइब तो बनता है। मिलते हैं।